तो हेलो एवरीवन, अभी तक तो तुम लोगों ने hbo max की the last of us के बारे में सुन ही लिया होगा। तो देखो बहुत ही कमाल की वेब सीरीज है जिसका ऑलरेडी एक एपिसोड आ चुका है और उसी की स्टोरी एक्सप्लेनेशन मैं आज करने वाला हूँ। तो चलो आ जाओ सुनो। Episode1 शुरू होता है एक स्पीच से जहां कुछ सिक्सटीज़ की वायरल पेंडेमिक्स के बारे में बात हो रही होती है और वो बोलते हैं डॉक्टर के हिसाब से हमारे लिए सबसे बड़ा खतरा बैक्टीरिया नहीं एक फंगस है जो दस गुना जल्दी से फैलता है और वो फंगस लोगों पर अटैक करके उनको अपना होस्ट बना लेता है और उसके बाद जो वो चाहता है वो वही करता है और ये हमारे लिए सबसे खतरनाक चीज है। उसके बाद की स्टोरी मूव ऑन होती है सितंबर 26, 2023 से, जहां हमें दिखाए जाते हैं जोएल और उसकी बेटी जिसका नाम सारा होता है। और उस दिन जोएल का बर्थडे भी होता है पर उसके ऊपर बहुत काम का प्रेशर होता है, इसलिए वो सारा को प्रॉमिस करता है कि बेटा मैं कुछ भी करके नौ बजे से पहले फ्री होके घर आ जाऊंगा। उसके निकलने से पहले सारा अपनी वॉच और कुछ पैसे ड्रॉअर से ले लेती है और स्कूल के बाद सारा उन पैसों से उस वॉच को रिपेयर करवा लेती है। तभी उसके सामने से पुलिस अपनी गाड़ी में गश्त लगा रहे होते हैं। इसे देख वो उस शॉप के मालिक की वाइफ पुलिस को देख के बहुत डर जाती है और शॉप को बंद करते हुए उसे वहां से जाने के लिए कहती है। उसके बाद वहाँ अजीब से इंसिडेंट्स होने लग जाते हैं और उससे पहले ही सारा वहाँ से निकल के अपने घर पहुंच जाती है। उसके बाद उस रिपेयर हुई वॉच को वो जोएल को उसके बर्थडे प्रेजेंट में दे देती है और तभी उसके बाद जोएल को एक कॉल आती है जो उसके भाई टॉमी की तरफ से होती है। वो उसको बताता है कि वो अभी जेल में है क्योंकि उसकी कुछ लोगों के साथ लड़ाई हुई थी। उसके बाद वो कहता है अगर तुमने मुझे अभी यहाँ से नहीं छुड़ाया तो ये पूरा वीकेंड मुझे यहाँ पे रखेंगे। उसके बाद वो सारा को वहीं सोया हुआ छोड़ के वहां से निकल जाता है और जब सारा उठती है तो वो टीवी पे देखती है कि एक अनाउंसमेंट हो रही है जिसमें सभी लोगों को घर के अंदर रहने के लिए बोला जा रहा है। सारा उसे इग्नोर करके डिसाइड करती है कि वो बाहर जाएगी और इसके बारे में अपने पड़ोसियों से पूछेगी। तभी वो देखती है कि वहाँ एक लड़का नीचे गिरा हुआ है और वो कुछ खा रहा है, लेकिन उसकी हालत बहुत ही ज्यादा खराब है। उसके बाद उसे लगता है कि जोएल और टॉमी अब वहाँ आ चुके हुए होते हैं, इसलिए वो फटाफट घर से बाहर निकल के उनके पास चली जाती है। तभी वो सिटी से गुजरते हैं और जोएल देखता है कि एक फैमिली को हेल्प की बहुत ही ज्यादा जरूरत होती है, पर उसी टाइम सिटी के बीचों बीच एक जेट क्रैश होके वहाँ गिर जाता है। तभी वो समझ आता है कि घर से बाहर निकलने का फैसला उनका बहुत ही ज्यादा गलत था और अब वो फंस चुके हैं। उसके बाद जोएल सारा को उठाता है और तभी होश में आने पर उसे उतार भी देता है। तभी एक इन्फेक्टेड बंदा उनकी तरफ आ रहा होता है, पीछे से एक सोल्जर उसके सर पे गोली मार के उसे मार देता है। वो देख टॉमी वहां से भाग जाता है और क्रैश की वजह से उस टाइम पे सारा भी इंजर्ड होती है। सोल्जर को ऑर्डर होते हैं कि जो भी बाहर दिखे उन्हें गोली मार दो, इसलिए वो उनपे गोलियों की बौछार कर देता है। टॉमी के आने से पहले वो जोएल को मारने के लिए पूरा तैयार था। और रही बात सारा की, तो वो क्रिटिकल सिचुएशन से इंजर्ड थी और उसी की वजह से थोड़ी देर बाद वहां पे उसकी डेथ भी हो जाती है। इसके बाद की स्टोरी मूव ऑन होती है इसके बीस साल बाद। वो बोस्टन नाम के प्लेस पे होते हैं जहाँ एक इन्फेक्टेड बच्चा सिटी में घूम रहा होता है, जिसे कुछ लोग पकड़ के उसे कोई से इंजेक्शन लगा देते हैं और उसकी बॉडी को जोएल उठा के लेकर जाता है क्योंकि उसका काम होता है बॉडीज को जलाने का। उसके बाद वो एक सोल्जर से मिलता है जिसके पास उसके राशन कार्ड का कुछ बकाया होता है। उसके बदले वो उसको कुछ पिल्स देता है जो वहाँ कहीं पे भी अवेलेबल नहीं थी, पर वो अभी भी डेस्परेट था टॉमी को ढूंढने के लिए। वो जानना चाहता था कि बीस साल से वो है कहाँ पे और उसी चक्कर में वो हैवी ड्रिंक्स करने लग जाता है और अलग अलग की गोलियां भी खाने लग जाता है। और उसी के बाद वो डिसाइड करता है कि उसे ढूंढने के लिए वो पहले वो रोबोट के पास जाएगा और उससे उसका ट्रक लेके वहाँ टॉमी को ढूंढने जाएगा। उसके बाद एक और कैरेक्टर इंट्रोड्यूस करवाई जाती है जिसका नाम एली होता है और वो एक मिशन पे होती है, जिसके बाद वो जोएल से मिलती है और उसकी हेल्प करने के लिए रेडी हो जाती है। वो रोबोट के पास उस बैटरी को लाते हैं जो ट्रक को स्टार्ट करने में हेल्प करेगी और उसके बाद उन्हें पता चलता है कि वो बैटरी खराब हो चुकी हुई होती है। उसके बाद वो मार्लिन नाम की लड़की से मिलते हैं जो उनसे प्रॉमिस करती है कि तुम्हें जो भी चाहिए वो उन्हें वो देगी और वो उन्हें बताती है कि उसके पास बैटरी, गन सब कुछ अवेलेबल है, पर उसके बदले उन्हें।
उन्हें उसकी हेल्प करनी पड़ेगी। जोएल उस बात को मान जाता है और उसके बाद वो रात में एक मिशन पे निकल जाते हैं और वहां से निकलते उन्हें एक सोल्जर देख लेता है और वो वही सोल्जर था जो हमें बीस साल पहले वाले सीन में दिखाया गया था। उसके बाद वो उन सबको चेक करता है कि उनमें से कोई इन्फेक्टेड तो नहीं, बट एली उसे ये करने से रोक देती है। तभी वो गन निकाल के जोएल की तरफ तान देता है और जोएल को अब वो सारा की डेथ वाला इंसिडेंट याद आने लग जाता है और वो उसे भी वहां पे ही मार देता है। और तभी उन्हें पता चलता है कि एली सच में इन्फेक्टेड होती है पर उसका फंगस तीन वीक पुराना होता है और वो उन सबको हैंडल करने में भी उसकी इम्यूनिटी बहुत ही अच्छी होती है। उसके बाद वो सिटी से बाहर निकलते हैं पर वहां जोरों की बारिश लगी हुई होती है। तो देखो ये एपिसोड तो इतना ही था, लेकिन इसके और भी एपिसोड्स आएंगे। तो प्लीज तुम कमेंट में अपनी फीडबैक दे देना कि तुम्हें video कैसी लगी और मुझे क्या इंप्रूव करना चाहिए अपनी video में। तब तक मिलते हैं किसी और video में, टिल then bye.